Hello and welcome to my vlog. स्वागत है एक बार फिर से मेरे इस दुनिया में। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था मैं एक मिशन में हूँ जो अगले दो से ढाई महीने में शुरू होगी और लगातार एक महीने या फिर शायद उससे ज़्यादा भी चल सकता है। अब जिन्होंने पहला वीडियो देखा है उन्हें तो पता है, पर जिन्होंने नहीं देखा प्लीज़ देख लीजिए, नहीं तो आपको ही पाप लगेगा। <laughs> जस्ट किडिंग। एनीवे, अब बोल रही हूँ तो बोल ही देती हूँ। मैं तैयारी कर रही हूँ एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही अमेजिंग रोड ट्रिप का, जिसके बारे में मैं अभी ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करूंगी, पर हाँ तैयारी जोरों शोरों से चलेगी, जिसके लिए मुझे चाहिए आपका साथ, क्योंकि आपका सपोर्ट ही है जो मुझे मोटिवेट करता है। नहीं तो मेरा बस चले तो मैं एक हफ्ते तक अपने बिस्तर पे ही पड़ी रहूँ। तो thank you so much for your love and support, जो मैंने कभी सोचा नहीं था मुझे मिलेगा, पर भगवान की कृपा से आपका प्यार भी मिला और बहुत सारी खुशियां भी। और हाँ, अगर आप चैनल को बिना सब्सक्राइब किए वीडियो को देख रहे हो या फिर चैनल पे नए हो तो please subscribe my channel and also recommend your friends and family to subscribe, क्योंकि अब अच्छा खासा वीडियो तो मैं बना ही लेती हूँ। और वीडियो बनाते बनाते कब ये साल निकल गया मुझे पता ही नहीं चला। आज सुबह उठ के जब मैं कॉफी पी रही थी तब मुझे याद आया दिसंबर शुरू हो गया है, मतलब 2024 खत्म, फिनिश, ओवर। यार ये साल कैसे निकल जाता है मुझे पता ही नहीं चलता। मैं तो अभी भी 2020 में हूँ, मास्क और सैनिटाइजर से बाहर मैं नहीं आ पाई। चार साल बीत गए, ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी टाइम मशीन में अटक गई हूँ। और मुझे पता है बहुत सारे लोग इस बात से रिलेट कर सकते हैं, तो tell me in the comment, क्या आप भी मेरे इस ग्रुप में शामिल हो? क्या आपको भी लगता है पलक झपकते ही 2024 निकल गया? सच में मैं तो सदमे में हूँ। अब अगर मैं हिसाब किताब लगाऊं 2024 का, तो इस बार मैंने इतना कुछ खोया है, इतना कुछ खोया है कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। मैं अपने लाइफ के उस ट्रांजिशन पॉइंट पर थी जहां मुझे बहुत बड़े-बड़े डिसीजंस लेने पड़े और मेरी ज़िंदगी बदल गई। एक टाइम ऐसा भी आया जहां मैंने खुद को भी खो दिया था। बट अब अगर इस डिस्कशन में जाऊंगी तो शायद गड़बड़ हो जाएगी, तो ये सब साइड में रखते हैं और क्या पाया उस पर फोकस करते हैं। The first thing I got in 2024 is freedom. I know ये 1947 में मिल गया था, पर तब मेरा जन्म नहीं हुआ था तो शायद मेरे हिस्से का रह गया, पर इस साल मैंने वो छीन लिया। अब इस आज़ादी के साथ मैं कहाँ तक जा पाऊंगी I don't know, पर इतना तो कंफर्म है I will not regret this decision. Second thing I learn to let go, क्योंकि जिंदगी ने इतना सिखा दिया है, अब मुझे फर्क पड़ना काफी कम हो गया है। I hope एक दिन ये शब्द मेरे लाइफ से डिलीट ही हो जाए।
थर्डली, मेरी ट्रैवलिंग थोड़ी बढ़ गई है। पहले भी मैं घूमती थी बहुत ज़्यादा, पर अब थोड़ा और ज़्यादा हो गया है and I just love it. साथ ही साथ I also love making videos and भगवान की कृपा और आप सबके सपोर्ट के चलते मेरा चैनल भी इस साल मोनेटाइज हो गया है, जो मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है। And last but not the least, in fact the most precious gift from 2024 is spiritual journey में मेरा पहला कदम। अब ये कदम कित्थे जाएगा वो प्रभु ही जाने, मुझे बस इतना पता है जो भी होगा अच्छा ही होगा।
तो अब बहुत सारी पॉजिटिविटी के साथ यहाँ पर थोड़ी देर बैठती हूँ और खुद के साथ थोड़ा वक्त बिताती हूँ। वैसे भी डिस्कशन थोड़ा ज़्यादा ही सीरियस हो गया था, जिसके वजह से फीलिंग लिटिल बिट हैवी। तो यहाँ पर बैठूंगी तो मुझे अच्छा लगेगा, क्योंकि नेचर हैज़ हीलिंग पावर, सारा दर्द मिट जाता है। तो अभी मैं यहाँ पर बैठती हूँ, कुछ देर बिताती हूँ और आप लोगों से अभी विदा लेती हूँ। पर हाँ, आप लोगों से मैं मिलूंगी बहुत जल्द अगले वीडियो में, तो आप लोग ऐसे ही मेरे साथ बने रहे। अभी के लिए बस इतना। See you in next video, bye bye.